हेलो एवरीवन, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। घटनाचक्र पूर्वावलोकन को कवर किया जा रहा है जो कि पॉलिटी का लेटेस्ट एडिशन है। इसमें आज का जो हमारा टॉपिक है वह केंद्र राज्य संबंध है। इसके पहले के जितने टॉपिक हैं उनको अभी पहले आपके कवर किया जा चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो आपकी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है घटनाचक्र पूर्वावलोकन भारतीय राज्य व्यवस्था एवं शासन करके, तो आप वहां जाके देख सकते हैं, जहां आपको अध्याय एक से लेकर आपके जितने भी अध्याय कंप्लीट होते हैं अध्याय उनतीस तक उनका वहां पर सेशन दिया गया। आज जो हमारा टॉपिक है वो इसका अध्याय तीसवां नंबर आता है, जिसके अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे केंद्र राज्य संबंध के बारे में। और इसकी पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको इसकी पीडीएफ प्राप्त होगी। साथ ही साथ हमारे द्वारा जो भी कोर्सेस उपलब्ध कराए जाते हैं उन सभी की पीडीएफ अवेलेबल यहां पर होगी। चलिए तो शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले बता दें आपको कि केंद्र राज्य संबंधों के बारे में एक सामान्य रूपरेखा के संदर्भ में जाना जाए तो केंद्र राज्य संबंध तीन तरीके के होते हैं। एक तो विधायी संबंध होता है, दूसरा प्रशासनिक संबंध और तीसरा होता है वित्तीय संबंध। विधायी संबंध जो होता है संविधान के भाग ग्यारह एवं बारह ग्यारह के अंतर्गत दिए गए हैं, जो अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन तक है। प्रशासनिक संबंध जो आते हैं भाग ग्यारह में आपके अनुच्छेद दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ तक आते हैं। और वित्तीय संबंध जो है भाग बारह के अंतर्गत आते हैं, जो कि अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से दो सौ इक्यासी तक कवर करते हैं। तो इस तरीके से जो भारत के केंद्र राज्य संबंध है वो तीन तरीके से डिवाइड होते हैं, जो भाग ग्यारह और बारह में संदर्भित है। चलिए तो एक एक करके तीनों ही केंद्र राज्य संबंधों के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले तो आता है हमारा विधायी संबंध के बारे में। विधायी संबंधों के बारे में बात की जाए तो यह केंद्र राज्यों के मध्य बेहतर संबंधों को स्थापित करने और उनके विधायी, प्रशासनिक, वित्तीय संबंधों का वर्णन संविधान के भाग ग्यारह एवं बारह में किया गया। संविधान के भाग ग्यारह में अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से दो सौ पचपन में केंद्र राज्य संबंधों के विधायी संबंधों के प्रावधान का उल्लेखित किया गया है और संविधान के अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस के क्लॉज एक के अनुसार कहा गया है कि संसद भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र या उसके किसी विभाग में विधि बना सकेगी और किसी राज्य का विधानमंडल संपूर्ण राज्य या उसके किसी विभाग के लिए विधि बना सकता है। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस के क्लॉज एक के अंतर्गत कहा गया। अब आता है अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस, जिसके तहत संसद को अधिकार दिया गया है कि वह संघ सूची के विषय से संबंधित विधि के संदर्भ में अधिक अच्छे प्रशासन हेतु कुछ अतिरिक्त न्यायालयों की स्थापना कर सकती है। तो कुछ अतिरिक्त न्यायालयों की स्थापना के संदर्भ में आपका अनुच्छेद दो सौ सैंतालीस आता है। फिर आता है कि संविधान का अनुच्छेद दो सौ छियालीस, जिसके अंतर्गत केंद्र राज्य के मध्य विधायी शक्तियों के बंटवारे के तीन सूचियों, जिनमें संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची के संविधान की सातवीं अनुसूची को वर्णित किया गया।
और संविधान के अनुच्छेद 248 के अंतर्गत कहा गया है कि अवशिष्ट विधायी शक्तियां संघीय संसद को सौंपी गई हैं, इसके अंतर्गत आता है। संविधान का एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम जो 2016 में अंतः स्थापित करके एक नया आर्टिकल 246 का क्लॉज का के तहत संसद को और प्रत्येक राज्य के विधानमंडल को संघ द्वारा या उस राज्य द्वारा अधिरोपित माल और सेवा कर के संबंध में विधियां बनाने की शक्ति दी गई है। साथ ही माल एवं सेवाओं के अंतर्राज्यीय व्यापार की स्थिति में माल एवं सेवा कर के संबंध में संसद को विधियां बनाने की अनन्य शक्तियां भी सौंपी गई हैं। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास में राज्य सूची के विषयों पर संबंध में संसद की विधायी शक्तियों से ये संबंधित है और यह राज्यसभा में उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों से कम से कम दो तिहाई सदस्यों के समर्थित संकल्प द्वारा घोषित किया जाता है। राष्ट्रीय हित में यह आवश्यक या समीचीन होता है कि संसद राज्य सूची के विषय में विधि बनाए और संसद उस विषय या माल या सेवा कर कानून बना सकती है, इसके अंतर्गत आता है। अब आते हैं अनुच्छेद 250 के क्लॉज एक के अनुसार, जो कि राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किए जाने की स्थिति में संसद को राज्य सूची में वर्णित विषयों जिनमें माल एवं सेवा कर पर विधि बनाने का अधिकार प्राप्त होता है। और अनुच्छेद दो सौ इक्यावन के अनुसार यदि संसद द्वारा अनुच्छेद दो सौ उनचास और दो सौ पचास के अधीन बनाई गई विधियों को राज्य के विधानमंडल द्वारा बनाई गई विधियों में असंगति पाई जाती है तो संसद द्वारा निर्मित विधि प्रभावी होगी। और अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत दो या दो से अधिक राज्यों में उनकी सहमति से विधि बनाने की संसद की शक्ति और ऐसी विधि का किसी अन्य राज्य द्वारा अंगीकार किया जाना उल्लेखित होता है। अनुच्छेद दो सौ तिरपन के तहत संसद को किसी अन्य देश या देशों के साथ किसी संधि, करार, अभिसमय अथवा किसी अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, संगम या अन्य निकाय में किए गए किसी विनिश्चय के कार्यान्वयन के लिए भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र और उसके किसी भी भाग के लिए कोई विधि बनाने की शक्ति दी जाती है। अब आता है हमारा दूसरा संबंध प्रशासनिक संबंध के बारे में। प्रशासनिक संबंध के बारे में बात की जाए तो यह संविधान के भाग 11 के अनुच्छेद दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ तक के अनुच्छेदों को कवर करता है। और यह अनुच्छेद दो सौ छप्पन में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार से प्रयोग किया जाएगा जो संसद द्वारा निर्मित विधियों का अनुपालन सुनिश्चित रहे और संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार किसी राज्य को ऐसे निर्देश देने पर होगा जो भारत सरकार को इस प्रयोजन के लिए आवश्यक प्रतीत हो। अनुच्छेद दो सौ सत्तावन के तहत संघ सरकार कुछ दशाओं में राज्यों पर नियंत्रण रखती है और इस अनुच्छेद के अनुसार प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग इस प्रकार किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग प्रभावित ना हो और संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार किसी राज्य को ऐसे निर्देश देने तक होता है जो भारत सरकार के इस प्रयोजन हेतु आवश्यक प्रतीत होती है। अनुच्छेद दो दो सौ अंठावन के अंतर्गत कहा गया है कि राष्ट्रपति किसी राज्य सरकार की सहमति से या उस सरकार को या उससे अधिकारियों को ऐसे किसी विषय से संबंधित कृत्य जिन पर संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है सशर्त या बिना शर्त सौंप सकेगा। और अनुच्छेद दो सौ का का के अनुसार किसी राज्य का राज्यपाल भारत सरकार की सहमति से उस सरकार को या उसके अधिकारियों से ऐसे विषय से संबंधित कृत्य जिन पर उस राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है, सशर्त या बिना शर्त सौंप सकेगा। और अनुच्छेद दो सौ बासठ का क्लॉज एक के अनुसार संसद विधि द्वारा किसी अंतर्राज्यीय नदी या नदी दोन के या उनमें जल के प्रयोग, वितरण या नियंत्रण के संबंध में किसी विवाद या परिवाद के न्याय निर्णय के संबंध में उपबंध कर सकेगी। और अनुच्छेद दो के अनुसार राज्यों के बीच विवाद की जाँच करने और उन पर सलाह देने, कुछ या सभी राज्यों के या अथवा संघ या एक से अधिक राज्यों के सामान्य हित से संबंधित विषयों के अन्वेषण और उनके विचार विमर्श करने और ऐसे किसी विषय की सिफारिश करने और विशेष रूप से उस विषय के संबंध में नीति और कार्यवाही के अधिक अच्छे समन्वय के लिए सिफारिश करने हेतु राष्ट्रपति आदेश द्वारा अंतर्राज्य परिषद की स्थापना करेगा। तो इसके संदर्भ में आता है। अब आता है हमारा तीसरा संबंध वित्तीय संबंधों के बारे में। वित्तीय संबंधों के बारे में बात की जाए तो इसे भारतीय संविधान के भाग 12 के अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से दो सौ इक्यासी तक केंद्र एवं राज्यों सरकार के मध्य राजस्व के वितरण संबंधी प्रावधान दिए गए। अनुच्छेद दो सौ पैंसठ के अनुसार कोई कर विधि के प्राधिकरण से अधिरोपित या संग्रहित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। और अनुच्छेद दो सौ छियासठ के तहत भारत और राज्यों की संचित निधियों और लोक लेखे का उल्लेख किया गया। अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के क्लॉज एक के तहत संसद विधि द्वारा भारत की आकस्मिकता निधि की स्थापना कर सकेगी और अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के क्लॉज दो के तहत राज्य विधानमंडल विधि द्वारा राज्य की आकस्मिकता निधि की स्थापना कर सकेगी और अनुच्छेद दो सौ अड़सठ में संघ द्वारा उद्गृहीत किए जाने वाले किंतु राज्यों द्वारा संग्रहित और विनियोजित किए जाने वाले शुल्क अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर में संघ द्वारा उद्गृहीत और संग्रहित किंतु राज्यों को सौंपे जाने वाले कर और अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर का के अंतर्गत अंतर्राज्यीय व्यापार और वाणिज्य के अनुक्रम में माल एवं सेवा कर उद्ग्रहण और संग्रहण और अनुच्छेद दो सौ सत्तर में उद्गृहीत कर और उनका संघ एवं राज्यों के बीच वितरण तथा अनुच्छेद दो सौ इकहत्तर में कुछ शुल्कों और करों पर संघ के प्रयोजनों के लिए अधिभार संबंधी उपबंध होते हैं। अनुच्छेद दो सौ पचहत्तर के तहत कुछ राज्यों को संघ से अनुदान की व्यवस्था की गई और संविधान की एक सौ एक संविधान संशोधन अधिनियम 2016 में अंतःस्थापित नए अनुच्छेद दो सौ उन्यासी का के तहत माल एवं सेवा कर परिषद संबंधी प्रावधान किए गए हैं और अनुच्छेद 280 के क्लॉज एक के अनुसार राष्ट्रपति संविधान के प्रारंभ के दो वर्ष के भीतर तत्पश्चात प्रत्येक पांचवें वर्ष की समाप्ति पर या ऐसे पूर्वोत्तर समय पर जिसे राष्ट्रपति आवश्यक समझता है, आदेश द्वारा वित्त आयोग का गठन करेगा और राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाने वाले एक अध्यक्ष एवं चार अन्य सदस्यों से मिलकर यह आयोग बनेगा। और अनुच्छेद दो सौ इक्यासी के अंतर्गत राष्ट्रपति वित्त आयोग द्वारा दी गई प्रत्येक सिफारिश को उस पर की गई कार्यवाही के स्पष्टीकारक ज्ञापन सहित संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाएगा और केंद्र राज्य संबंधों पर विचार करने के लिए न्यायमूर्ति आर एस सरकारिया की अध्यक्षता में जून उन्नीस में एक आयोग का गठन किया गया, जिसमें B Sivaraman, S R Sen इसके अन्य दो सदस्य बनाए गए और इस आयोग में जनवरी 1988 में अपनी रिपोर्ट सौंपी और केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित अन्य आयोगों या समितियों में राजमन्नार समिति जो कि उन्नीस सौ उनहत्तर और पुंछी आयोग समिति 2007 में इसमें शामिल हुई। तो इस तरीके से भारत के केंद्र राज्य संबंध है। चलिए तो हमने इसको एक नोट्स के तौर पर एक रिवीजन किया। अब रिवीजन करते हैं, हम अपने प्रश्नों को सॉल्व करते हैं, जिसके अंतर्गत हमारा पहला प्रश्न आता है कि भारत के केंद्र राज्य संबंध सबसे प्रभावित है। तो प्रभावित होते हैं, किससे प्रभावित होते हैं? पहला आता है संविधान के प्रावधानों से, दूसरा आता है नियोजन की प्रक्रिया से, तीसरा आता है राजनीतिक हितों के अंतर्विरोध से और तीस चौथा आता है हुक्म चलाने की इच्छा की प्रबलता से। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि इनमें से कौन कौन से कथन आपके सत्य हैं। तो एक तरीके से देखा जाए तो आपका पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चारों ही कथन सत्य हैं, तो ऑप्शन डी आपका सही होता है। इसकी व्याख्या के संदर्भ में देखा जाए तो केंद्र राज्य संबंधों के मध्य बेहतर संबंध बनाने के लिए विधायी, प्रशासनिक, वित्तीय संबंधों का वर्णन भारतीय संविधान के भाग 11-12 में किया गया है, जैसा कि अभी पढ़ा हुआ है। और भारत में केंद्रीय नियोजन प्रणाली को अपनाया गया हो। व्यवहार में यह देखने में आया है कि केंद्र राज्यों, केंद्र एवं राज्यों में एक दलीय सरकारों के होने या विपरीत दलों की सरकारों के होने के दोनों के मध्य संबंधों में उतार चढ़ाव आते रहते हैं और यद्यपि ये राष्ट्र के विकास में बाधक होते हैं, तो इसके अंतर्गत आता है। अब आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि भारत में केंद्र राज्य संबंध निर्भर करते हैं। तो केंद्र राज्य संबंध किन किन कारणों पर निर्भर करते हैं, तो इसके संदर्भ में कथन दिए गए हैं, आपको कथनों को पहचान करनी है और बताना है कि कौन कौन से कथन सत्य हैं। पहला आता है कि संवैधानिक प्रावधानों पर, दूसरा आता है परंपराओं और व्यवहारों पर, तीसरा आता है न्यायिक व्याख्याओं पर और चौथा आता है बातचीत के लिए यंत्र विन्यास पर। तो इसमें देखा जाए तो केंद्र राज्य संबंध जो है वह चारों ही कथनों पर स्पष्टीकरण करते हैं, तो इसमें आपका ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि एक संघीय राज्य व्यवस्था में सम्मिलित है, तो ये संघीय राज्य व्यवस्था में क्या सम्मिलित है, इसके अंतर्गत आपको बताना है। इसमें पहला आता है आपका संघ एवं राज्यों के बीच संबंध, दूसरा आता है राज्यों के बीच संबंध, समन्वय के लिए तंत्र और विवादों को सुलझाने के लिए तंत्र। तो आपको इसका सही उत्तर की पहचान करनी है और बताना है कि इनमें से कौन सा उत्तर सही है। तो इसमें इस तरीके से ऑप्शन दिए गए हैं और ऑप्शन और भी देख लेते हैं जो सी डी के अंतर्गत दिए गए हैं, जैसे कि एक, एक ऑप्शन आपके दिए गए हैं। तो इसके अंतर्गत देखा जाए तो आपके जो कथन है इसमें आपका पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा चारों ही कथन सत्य होने के साथ ऑप्शन ए आपका सही हो जाता है। अब आता है हमारा फोर नंबर का क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि केंद्र राज्य संबंधों में विशेष रूप से किस प्रसंग में म्यूनिसिपल संबंध कहा गया है। ऑप्शन ए दिया गया है कि विधायन के क्षेत्र में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में। ऑप्शन बी दिया गया है वित्तीय मामलों में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में। ऑप्शन सी दिया गया है प्रशासनिक क्षेत्र में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में, और ऑप्शन डी आता है कि योजना प्रक्रम में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में आता है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है। तो इसमें देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी होगा, जो कि योजना प्रक्रम में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में आता है, तो ऑप्शन डी होगा। म्यूनिसिपल संबंध का आशय सरकार के सभी स्तरों जिसमें केंद्र, राज्य, स्थानीय आदि में आपसी भागीदारी और परस्पर सहयोग से होता है। भारत में पंचायती राज अधिनियम लागू होने के बाद स्थानीय विकास की योजना निर्माण, वित्तीय स्वायत्तता, संसाधनों के संग्रह, प्रबंधन में केंद्र, राज्य तथा स्थानीय निकायों की भागीदारी सुनिश्चित की गई और इस योजना निर्माण में राज्यों पर केंद्र का नियंत्रण अत्यंत सीमित हो गया और केंद्र राज्य संबंधों का एक नया आयाम जुड़ा हुआ है, इसके अंतर्गत आता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है इसमें कि भारतीय राजकोषीय संघवादी व्यवस्था में संसाधनों का केंद्र द्वारा राज्यों को आवंटन किया जाता है। वर्तमान में निम्न में से कौन सा संसाधनों के आवंटन का एक माध्यम नहीं है? तो ऑप्शन ए दिया गया है इसमें सहायक अनुदान, ऑप्शन बी आता है केंद्र प्रायोजित योजनाएं, ऑप्शन सी आता है गाडगिल सूत्र के अंतर्गत योजना कार्यान्वयन के लिए स्थानांतरण, और ऑप्शन डी आता है कर सहभाजन। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है। तो इसमें बात की जाए तो इसमें ऑप्शन सी होगा, क्योंकि यह गाडगिल सूत्र के अंतर्गत योजना कार्यान्वयन के लिए एक तरीके से स्थानांतरण होता है, जो कि एक आयोग, योजना आयोग और पंचवर्षीय योजनाओं के समाप्त होने के साथ ही गाडगिल सूत्र आधारित अनुदान भी अब राज्यों के संसाधनों के आवंटन का माध्यम नहीं है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य के विधायी संबंध दिए गए हैं। तो केंद्र राज्य संबंधों के विधायी संबंध जो दिए गए हैं इनके बारे में बताना है। तो इसमें जो आता है आपका भाग ग्यारह में आपकी विधायी और बारह में भी, ग्यारह में विधायी और प्रशासनिक और वित्तीय जो है वो बारह में दिए गए हैं, तो ऑप्शन बी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया है इसमें कि केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्तियों के वितरण के लिए भारत का संविधान तीन अनुसूचियों मतलब कि तीन सूचियों को प्रस्तुत करता है। तो निम्न में से कौन से दो अनुच्छेद शक्तियों के वितरण को विनियमित करते हैं, इसके अंतर्गत आपको बताना है। तो इसके अंतर्गत बात की जाए तो आपका अनुच्छेद 245 और 246 आता है, जो दोनों केंद्र राज्य के मध्य शक्तियों के वितरण में संविधान की तीन सूचियों को प्रस्तुत करता है, इसके अंतर्गत होता है। अनुच्छेद चार में जो होता है वह आपका पहली एवं चौथी अनुसूची में संशोधन से संदर्भ में है। अनुच्छेद पाँच जो है वह संविधान के प्रारंभ में नागरिकता के संदर्भ में है। अनुच्छेद छप्पन तथा सैंतालीस जो आता है, संतावन आता है जो राष्ट्रपति की पदावधि पुनर्निर्वाचन हेतु पात्रता के संदर्भ में है। अनुच्छेद एक सौ इकतालीस से एक सौ बयालीस जो आता है वह उच्चतम न्यायालय की शक्तियों के बारे में उपबंध से संबंधित है। और अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस जो आता है वह संसद एवं राज्य विधान विधानमंडल द्वारा बनाई गई विधियों की राज्य क्षेत्रीय सीमा को सुनिश्चित करता है। और अनुच्छेद दो सौ छियालीस के साथ भी अनुसूची की सूची एक जो कि संघ सूची में शामिल किसी भी विषय पर केंद्र को और सूची दो के अंतर्गत राज्य सूची में शामिल विषयों पर राज्यों को कानून बनाने की इजाजत देती है। और वहीं सूची तीन जो है वह समवर्ती सूची के विषयों पर केंद्र और राज्यों दोनों में ही कानून बना सकती है। और इस प्रकार अनुच्छेद दो सौ पैंतालीस से अनुच्छेद दो सौ छियालीस में केंद्र एवं राज्यों के मध्य विधायी शक्तियों के वितरण को विनियमित किया गया है, इसके अंतर्गत आता है।
अब आता है आपका क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि विधायी शक्तियों का केंद्र एवं राज्यों के मध्य वितरण संविधान की निम्न अनुसूचियों में से किसमें किया गया। तो ये अभी आपने पढ़ा ही हुआ है, तो ये आपका होगा आपकी सातवीं अनुसूची में इसका वर्णन किया गया है, जो कि आपके अनुच्छेद 245 से 246 के अंतर्गत ये सब आते हैं। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि वे विषय जिन पर केंद्र एवं राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है, वह कौन कौन से विषय होते हैं जिन पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकती है? तो वो समवर्ती सूची के विषय होते हैं जिस पर केंद्र भी कानून बना सकता है और राज्य भी कानून बना सकता है। आपको बता दें कि केंद्र में कानून बनाने के लिए आपकी संघ सूची है, राज्य के लिए राज्य सूची, लेकिन कुछ कानून ऐसे होते हैं जो केंद्र के लिए भी होते हैं और राज्यों के लिए होते हैं, उनके लिए समवर्ती सूची कार्य करती है। अब आता है कि भारत में निम्नलिखित में से किसे शिशुओं एवं आवयस्कों के साथ साथ आर्थिक और सामाजिक योजनाओं के लिए विधि निर्माण की शक्तियां प्रदान की गई हैं। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है, तो विधि निर्माण की शक्तियां जो है वह केंद्र एवं राज्यों दोनों सरकारों को दी गई हैं, तो ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है जिसमें पूछा गया है कि भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित हैं? तो ये आपकी संसद को निहित है अवशिष्ट शक्तियाँ। तो इसके अवशिष्ट शक्तियों को भारतीय संविधान के अनुच्छेद 248 के क्लॉज एक के अनुसार संसद को ऐसे किसी भी विषय में जो कि समवर्ती सूची या राज्य सूची में प्रकटित नहीं है, विधि बनाने की अनन्य शक्ति होती है, जबकि पूर्णतः संघीय व्यवस्था में अवशिष्ट विधायी शक्तियां प्राय राज्यों को प्रदान की जाती हैं और जैसे ही संयुक्त राज्य अमेरिका की संघीय प्रणाली में अवशिष्ट शक्तियां विधायी शक्तियां राज्यों को सौंपी गई हैं, इसके संदर्भ में आता है। अब आता है हमारा क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि भारतीय संविधान में अवशिष्ट अधिकारों को किसे प्रदान किया गया है। तो भारतीय संविधान में अवशिष्ट अधिकार आपकी संघीय सरकार को प्रदान किए गए, यानी कि संसद को प्रदान किए गए हैं। नेक्स्ट आता है कि संविधान क्या भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास संबंधित है, तो किससे संबंधित है उनचास? राज्य सूची के विषय के संबंध में संसद पर विधायी शक्तियों के संदर्भ में आपका ये संविधान संबंधित है, तो ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टीन नंबर का इसमें पूछा गया है कि अनुच्छेद दो सौ उनचास के खंड का के अंतर्गत पारित प्रस्ताव निम्नलिखित में से किससे अधिक समय के लिए प्रवृत्त नहीं होगा? तो ये आपका ऑप्शन डी होगा, जो कि एक वर्ष के लिए होता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के खंड दो के अनुसार खंड एक के अंतर्गत पारित प्रस्ताव एक वर्ष से अधिक समय के लिए प्रवृत्त नहीं होता है, परंतु यदि जितनी बार किसी ऐसे संकल्प को बनाए रखने का अनुमोदन करने वाला संकल्प खंड एक में उपबंधित रीति से पारित हो जाता है और उतनी बार ऐसा संकल्प उस तारीख से जिसको वह इस अखंड के अधीन अन्यथा प्रवृत्त नहीं रहता है, तो एक वर्ष की ओर अधिक प्रवृत्त नहीं रहेगा, इसके अंतर्गत आएगा। अब आता है क्वेश्चन कि राज्यसभा द्वारा संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत पारित संकल्प द्वारा जिसके द्वारा संसद को राज्य सूची के विषय पर राष्ट्रीय हित के विधि निमित्त करने के लिए अधिकार दिया गया है प्रवृत्त रहेगा, इसके अंतर्गत आपको बताना है, तो वह एक वर्ष से अधिक नहीं रहेगा, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से किस अनुच्छेद के अनुसार भारतीय संविधान में अंतर्राज्यीय परिषदों के संदर्भ में प्रावधान दिया गया है। तो अंतर्राज्यीय परिषदों के संदर्भ में बात की जाए तो आपका अनुच्छेद दो सौ आता है जिसके अंतर्गत ये प्रावधान दिया गया है, तो ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कि एक अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की जाती है, तो कहाँ की जाती सकती है? तो इसकी जो स्थापना है वह राष्ट्रपति के द्वारा की जा सकती है, तो ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि अंतर्राज्यीय परिषदों का निर्माण होता है, एक संवैधानिक निर्माण होता है जो अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के अंतर्गत होता है। निम्न में से कौन अंतर्राज्यीय परिषद का गठन करता है? वो आपके राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट आता है कि भारत में राज्यों के बीच सहयोग और समन्वय प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित संस्थानों में से कौन सी संवैधानिकतर और विधित्तर संस्थान है? जिसमें पहली आती है राष्ट्रीय विकास परिषद, दूसरे आते हैं राज्यपाल सम्मेलन, तीसरे आते हैं इसके अंतर्गत आंचलिक परिषदें और चौथी आती हैं आपकी परिषदें। तो इसमें आपकी कौन कौन सी होंगी? तो इसमें बात की जाए तो आपका ऑप्शन ए होगा, क्योंकि इसमें पहला और दूसरा होगा। पहला दूसरा में आपकी पहली आती है राष्ट्रीय विकास परिषद विकास परिषद और दूसरी जो आती है वह राज्यपाल सम्मेलन इसके अंतर्गत आती है, तो इसमें आपका ऑप्शन ए होगा। अब नेक्स्ट आता है इसके अंतर्गत कि क्षेत्रीय परिषदों का सृजन हुआ किससे हुआ? या संसदीय कानून से। नेक्स्ट आता है कि निम्न में से कौन क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता करता है? तो क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता आपके भारत के गृह मंत्री करते हैं, तो ऑप्शन बी होगा। निम्नांकित में से कौन एक क्षेत्रीय परिषदों का लक्षण नहीं है? ऑप्शन ए दिया गया है कि यह एक संवैधानिक संस्था है। ऑप्शन बी दिया गया है कि यह पांच क्षेत्रीय परिषदों की स्थापना राज्यों के पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत की गई है। ऑप्शन सी आता है कि यद्यपि चंडीगढ़ राज्य नहीं है फिर भी एक क्षेत्रीय परिषद में शामिल किया गया। और ऑप्शन डी आता है कि यह एक परामर्शदात्री संस्था है। तो इसके अंतर्गत बात की जाए तो आपका ये ऑप्शन ए होगा, क्योंकि यह एक संवैधानिक संस्था नहीं है। इसके संदर्भ में आपका ए आपका ये वाला नहीं और आपके बी सी डी तीनों ही सत्य हैं। तो इसके अंतर्गत बात की जाए तो जो क्षेत्रीय परिषदें हैं वह संवैधानिक संस्था नहीं बल्कि एक सांविधिक निकाय है। सांविधिक निकाय होती हैं जिसमें भारत में देखा जाए तो पांच क्षेत्रीय परिषदों का गठन राज्यों के बीच अंतर्राज्य सहयोग और समन्वय बढ़ाने के लिए राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत किया गया। चंडीगढ़ राज्य न होते हुए भी उत्तरी क्षेत्रीय परिषद में इसमें शामिल है और इसके अतिरिक्त दिल्ली, दादरा और नागर हवेली तथा दमन एवं दीव पुदुचेरी संघ राज्य क्षेत्र होते हुए भी क्षेत्रीय परिषद में शामिल किए गए और इन क्षेत्रीय परिषदों का कार्य विभिन्न क्षेत्रों में आपसी हित के मामले पर चर्चा एवं सिफारिश करना है और यह एक परामर्शदात्री संस्था होती है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि भारत में क्षेत्रीय परिषदों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है। पहला कथन कहता है कि परिषदें भारतीय संघ व्यवस्था के उपसंघीय सूत्र के रूप में कार्य करती हैं। दूसरा कथन आता है कि परिषदें भारतीय संघ व्यवस्था में राज्यों के मध्य सहयोग एवं एकीकरण का मार्ग प्रशस्त करती हैं। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि कौन कौन सा इसमें सत्य होगा। तो पहला दूसरा दोनों ही इसमें सत्य होते हैं, तो ऑप्शन सी होगा, इसके अंतर्गत आएगा। क्षेत्रीय परिषदें जो होती हैं वह संघ व्यवस्था में उपसंघीय सूत्र के रूप में कार्य करती हैं, जो एक बेहतर मंच प्रदान करती है जहां पर केंद्र एवं राज्यों के बीच परस्पर असमानताओं को स्वतंत्र एवं निष्पक्ष विचार विमर्श पर परामर्शों के माध्यम से सुलझाया जा सकता है। ये आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक रूप से एक दूसरे से जुड़े राज्यों के लिए सहयोगात्मक प्रयास के क्षेत्रीय मंच है और यह राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य को ध्यान में रखते हुए क्षेत्रीय पहलुओं को शामिल कर विशिष्ट मामले को ध्यान केंद्रित करने के लिए सक्षम होती हैं और इस प्रकार ये क्षेत्रीय परिषदें भारतीय संघ व्यवस्था में राज्यों के मध्य सहयोग और एकीकरण के मार्ग को प्रशस्त करती हैं, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि झारखंड क्षेत्र स्वायत्तता परिषद का गठन कब हुआ था। तो इस स्वायत्तता परिषद का गठन जो था वह 8 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ था। तो ऑप्शन सी आपका उत्तर होगा कि झारखंड क्षेत्र स्वायत्तता परिषद जो है वह 8 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को संथाल परगना और छोटा नागपुर क्षेत्र के 18 जिलों को शामिल किया गया था और इसमें शिबू सोरेन इस प्रसिद्ध इस परिषद के अध्यक्ष बनाए गए थे, तो इसके अंतर्गत आता है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा एक सही नहीं है। तो इसके अंतर्गत बताना है, जिसमें ऑप्शन ए दिया गया है अंतर्राज्यीय पानी के झगड़ों में केंद्रीय संसद के अधिनिर्णय की शक्ति भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ बासठ में। दूसरा ऑप्शन बी आता है अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन। ऑप्शन सी आता है नदी बोर्ड एक्ट उन्नीस सौ सत्तर और ऑप्शन डी आता है राष्ट्रीय जल नीति उन्नीस सौ सतासी। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सत्य है। तो इसमें आपका सत्य नहीं है बताना है, तो इसमें आपका ऑप्शन सी जो है वह आपका सत्य नहीं है और आपका ए, बी और डी जो आता है वही सत्य है। तो इसकी व्याख्या को देखा जाए तो ये जो नदी बोर्ड एक्ट है वो उन्नीस सौ सत्तर में नहीं बल्कि उन्नीस सौ छप्पन में आया हुआ था, तो इस कारण से ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आता है कि sarkariya ayog निम्नलिखित संबंधों में से किसकी समीक्षा हेतु स्थापित किया गया था। तो इसके अंतर्गत जो आपका उत्तर होगा वह ऑप्शन सी होगा, क्योंकि केंद्र राज्य संबंधों के लिए ये तीन तरीके के आयोग वो किए गए थे, जिसमें सबसे पहले नंबर पर आता है आपका sarkariya ayog, फिर आते हैं राजमन्नार आयोग, फिर पुंछी आयोग। तो इस तरीके के विभिन्न आयोग इनके अंतर्गत बनाए गए थे, तो इसमें आपका ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट आता है आपका कि निम्न में से कौन sarkariya ayog के सदस्य रहे थे। तो sarkariya ayog के जो सदस्य रहे थे वह आपके डॉक्टर एस आर सेन sarkariya ayog के सदस्य रहे, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है निम्न में से किस वर्ष sarkariya ayog जिस केंद्र राज्य संबंधों में परिवर्तन की संस्तुति का अधिकार दिया गया था ने अपना प्रतिवेदन जमा दिया था। तो इसके अंतर्गत बात की जाए तो इसमें आपका ऑप्शन ए है उन्नीस सौ तिरासी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौरासी, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचासी, ऑप्शन डी उन्नीस सौ सतासी और ऑप्शन ई आता है कि उपरोक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। तो इसमें देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी ही होगा, क्योंकि इसमें से उपरोक्त में से कोई नहीं या कोई दो, दो एक से ज़्यादा इसमें नहीं है।
चलिए तो इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। इसमें आता है कि इसमें जो ये व्याख्या के संदर्भ में दिया गया है कि ये जो बिहार लोक सेवा आयोग में क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें आपका जो डी उत्तर मतलब कि उत्तर विकल्प डी था जो कि सही नहीं है, तो इस कारण से आपका मतलब कि जो बिहार लोक सेवा आयोग में क्वेश्चन पूछा गया था तो इसमें उसमें जो आंसर की आई थी तो उसमें डी नंबर का दे दिया गया था, लेकिन इसका सही तौर पर उत्तर देखा जाए तो ई होगा, क्योंकि इसमें से कोई भी सुमेलित नहीं है। जो ये कथन दिया गया है उसको कोई भी स्पष्ट नहीं कर रहा है, तो इस कारण से होगा। अब नेक्स्ट आता है कि sarkariya ayog के संदर्भ के सिफारिशों के संबंध में आपको बताना है कि ये किससे संबंधित है, तो ये आपकी आती है केंद्र राज्य संबंधों के पारस्परिक संबंध होते, तो ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन कि नीचे दिए गए कथनों में आपको बताना है कि एक को कथन और कारण दिए गए। कथन कहता है आपका कि सरकारिया कमीशन की सिफारिश के अनुसार अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग कम से कम होना चाहिए। कारण कहता है कि जिन राजनीतिक दलों ने केंद्र में सरकार बनाई उन्होंने अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का दुरुपयोग किया। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि इनमें से कौन से कथन सत्य हैं। ऑप्शन ए दिया गया है कि आर सत्य है किंतु ए असत्य है। ऑप्शन बी दिया गया है कि ए और आर दोनों सत्य हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। ऑप्शन सी दिया गया है कि ए और आर दोनों सत्य हैं लेकिन आर और ए की सही व्याख्या है। ऑप्शन डी आता है कि ए सत्य है किंतु आर असत्य है। तो इसके अंतर्गत देखा जाए तो इसमें आपका आता है ऑप्शन सी, जिसमें ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इस कारण से होगा। तो इसमें जो केंद्र राज्य संबंधों का विचार करने के लिए sarkariya ayog का गठन उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था। सरकारी आयोग ने जो अपनी सिफारिशें वह अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में कम से कम प्रयोग में लाने पर बल दिया था और कई बार अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का केंद्र में सत्तारूढ़ दलों द्वारा दुरुपयोग हुआ और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन की घोषणा अन्य प्रावधानों पर विचार किए बिना जल्दबाजी में कर दी गई और इस प्रकार कथन और कारण दोनों सत्य हैं, जो कि इसका स्पष्टीकरण भी होता है। अब के नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किस आयोग ने स्थायी अंतर्राज्यीय परिषद, जो अंतर सरकारी परिषद के नाम से जाना जाता है, स्थापना का समर्थन किया, तो वो आपका sarkariya ayog है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि निम्न में से किस आयोग ने अंतर्राज्यीय परिषद के स्थान पर अंतर सरकार परिषद की स्थापित करने की अनुशंसा की, सरकारी आयोग ने। नेक्स्ट आता है कि कौन से आयोग या समिति की सिफारिश पर भारत में अंतर्राज्य परिषद की स्थापना की, सरकारी आयोग की में। नेक्स्ट आता है निम्न में से संघ राज्य क्षेत्रों से संबंधित नहीं है, तो आपका कौन सा संबंधित नहीं है तो आपको बताना है। तो इसमें आपका जो आता है कि सरकारी आयोग संबंधित है, राजमन्नार आयोग संबंधित है, पुच्छी आयोग संबंधित है, लेकिन आपका इंद्रजीत गुप्ता जो समिति है वह इससे संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका इंद्रजीत गुप्ता जो समिति है वह आपकी उन्नीस सौ अंठानवे में चुनाव सुधार और जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन के लिए सुझाव देने हेतु की गई थी। इस समिति का उद्देश्य जो था वह चुनाव कार्यों में राज्य की ओर से धन उपलब्ध कराए जाने की व्यवहारिता का विशेष अध्ययन करना है और उस पर अपना निष्कर्ष देना है, इसके अंतर्गत आता है, तो ऑप्शन सी होगा।
अब आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि केंद्र कथन कहता है कि केंद्र राज्य संबंधों पर पुनर्विचार की मांगें बढ़ती रही हैं। कारण आता है कि इसमें राज्यों के पास विकास कार्यों के लिए पर्याप्त साधन नहीं है। तो उपयुक्त कथन में से कौन से कथन सत्य हैं इसके अंतर्गत आपको बताना है। तो पहला आता है और एक ऑप्शन की ए और आर दोनों अपनी जगह सही है, जिसमें आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन बी आता है कि ए और आर दोनों अपनी जगह सही है, जिसमें आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन सी आता है कि ए सही है परंतु आर गलत है। ऑप्शन डी आता है कि ए गलत है, आर सही है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है कि इनमें से कौन कौन से कथन आपके सत्य होंगे। तो इसमें देखा जाए तो आपका पहला और दूसरा मतलब कि कथन और कारण दोनों सत्य हैं और इसका सही स्पष्टीकरण है, तो ऑप्शन ए होगा। इसके अंतर्गत व्याख्या को देखा जाए तो भारतीय संघ में केंद्र की स्थिति और भूमिका शक्तिशाली होती है। इस संबंध में राज्यों पर केंद्र का वर्चस्व होता है और यदि वित्तीय विषयों पर बंटवारा दोनों के मध्य किया जाता है किंतु वित्तीय स्रोतों का आवंटन केंद्र के पक्ष में अधिक है तो राज्यों के पास विकास कार्यों के लिए पर्याप्त संसाधन नहीं होते हैं और यही कारण होता है कि केंद्र राज्य संबंधों पर पुनर्विचार की मांगें बढ़ती जा रही हैं और इस प्रकार कथन और कारण दोनों सत्य हैं, जो कि इसकी सही स्पष्टीकरण भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि नीचे दिए गए कथन दिए गए जिसमें कथन और कारण है। कथन कहता है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग संसद के कानूनों एवं राज्यों में लागू कानूनों के अनुपालन सुनिश्चित करने हेतु होता है। कारण कहता है कि अपनी कार्यपालिका शक्तियों का प्रयोग करके भारत सरकार राज्यों को आवश्यक निर्देश दे सकता है। तो इसके संदर्भ में आपको बताना है। तो इसमें बात की जाए तो आपका जो कथन मतलब कि कथन भी सत्य है, कारण भी सत्य हो, सही स्पष्टीकरण भी देता है, तो ऑप्शन ए आएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा गया है कि भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसके अंतर्गत मतलब किसके अनुसार प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई अड़चन ना हो और उस पर कोई प्रतिकूल प्रभाव ना पड़े। तो इसके अंतर्गत देखा जाए तो आपका अनुच्छेद दो सौ सत्तावन आता है जिसमें ये प्रावधान दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका जिसमें पूछा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र एवं राज्यों के मध्य वित्तीय संबंधों का वर्णन करता है, तो आपका भाग बारह होगा जिसमें आपका वित्तीय संबंधों का वर्णन है। और भाग आपका जो दस है, दस के अंतर्गत देखा जाए तो अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र आता है। ग्यारह के अंतर्गत संघ राज्य के विधायी और प्रशासनिक संबंध आते हैं। बारहवें के अंतर्गत आपके वित्तीय संबंध जिसमें वित्त संपत्ति संविदाएं वाद आते हैं। और तेरहवें के अंतर्गत आता है आपका भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार एवं व्यापार वाणिज्य एवं समागम इसके अंतर्गत आते हैं। तो इस तरीके से होता है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि केंद्र राज्यों के मध्य आर्थिक संबंधों की विवेचना कीजिए। आर्थिक संबंधों की जो विवेचना करें तो जो वित्तीय संबंध है वो अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से दो सौ इक्यासी तक आते हैं, तो ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में करों को केंद्र द्वारा लगाया तथा एकत्रित किया जाता है, लेकिन केंद्र एवं राज्यों के बीच वितरित किया जाता है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है, तो इसमें आपका अनुच्छेद आता है 270, जिसमें ये प्रावधान किया गया है कि करों को केंद्र द्वारा लगाया एवं एकत्रित किया जाता है और केंद्र एवं राज्यों के बीच वितरित भी किया जाता है, तो ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन कि निम्न करों में से कौन सा एक कर संघ द्वारा लगाया एवं वसूला जाता है किंतु संघ राज्य क्षेत्रों के द्वारा बांटा जाता है। तो इसके अंतर्गत ये आपके चार ऑप्शन दिए हैं, जिसमें ऑप्शन एक में आता है कॉरपोरेशन कर, ऑप्शन बी आता है कृषि आय के अतिरिक्त आय पर कर, ऑप्शन सी आता है रेलवे किराए पर भाड़े पर कर, ऑप्शन डी आता है कस्टम ड्यूटी। तो इसमें देखा जाए तो आपका कोई भी उत्तर सही नहीं है। इसकी व्याख्या को समझ लेते हैं कि इसमें जो देखा गया है कि जो प्रश्न पूछा गया था आपका 2006 में, तो अनुच्छेद 270 के क्लॉज एक के तहत कृषि आय से भिन्न आय पर कर भारत सरकार द्वारा उद्गृहीत और संग्रहित किए जाते थे, लेकिन संघ राज्य के बीच वितरित किए जाते थे। और वर्तमान स्थिति को देखा जाए, मतलब कि ये 2006 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो 2006 के अकॉर्डिंग सिचुएशन इनमें से आएगी। लेकिन अभी जो देखा जाए तो अभी प्रेजेंट है, मतलब कि जो छः के अकॉर्डिंग आपका था तो उसमें बी आपका उत्तर होगा, क्योंकि कृषि आय के से भिन्न आय पर उद्गृहीत और संग्रहित करता था। लेकिन अभी प्रेजेंट में देखा जाए, जो प्रेजेंट की स्थिति है उसमें अनुच्छेद 270 के अंतर्गत कहा गया है कि यह प्रावधान किया गया है कि संघ सूची में जो निर्दिष्ट सभी विषय शुल्क या अधिभारों या उपकरों के अतिरिक्त अनुच्छेद दो सौ अड़सठ, अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर, दो सौ उनहत्तर का में निर्दिष्ट करों एवं शुल्कों को छोड़कर भारत सरकार द्वारा उद्गृहीत और संग्रहित किए जाएंगे और संघ एवं राज्यों के मध्य वितरित किए जाएंगे। और अनुच्छेद दो सौ अड़सठ के तहत संघ एवं द्वारा उद्गृहीत या राज्यों के भीतर राज्यों द्वारा संग्रहित विनियोजित किए जाने वाले शुल्क जो कि संघ सूची में वर्णित स्टाम्प शुल्क और अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर के तहत संघ द्वारा संग्रहित तथा उद्गृहीत किंतु राज्यों को सौंपे जाने वाले कर, अंतर्राज्यीय व्यापार वाणिज्य माल के क्रय विक्रय पर तथा पारेषण पर कर, अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर के का के तहत अंतर्राज्यीय व्यापार या वाणिज्य के अनुक्रम में माल एवं सेवा पर कर जो कि भारत सरकार द्वारा उद्गृहीत और संग्रहित तथा जीएसटी परिषद की सिफारिशों के आधार पर उपबंध संसदीय विधि द्वारा संसद एवं राज्य संघ एवं राज्यों के विभाजन संबंधी प्रावधान से रिलेटेड होते हैं, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कहता है इसमें भारतीय में वित्तीय सौदों पर स्टाम्प शुल्क के संदर्भ में, जिसमें पहला कथन कहता है कि राज्य सरकार द्वारा लगाया या वसूल किया जाता है। दूसरा आता है कि भारत में जो वित्तीय सौदों पर स्टाम्प शुल्क है वह इसका वियोजन जो है विनियोजन जो है संघ सरकार द्वारा किया जाता है। तो इसके अंतर्गत आपको बताना है, तो इसमें देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी होगा, क्योंकि इसमें पहला भी कथन आपका गलत है और दूसरा भी गलत है। तो इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। तो संविधान के अनुच्छेद दो सौ अड़सठ के अनुसार ऐसे स्टाम्प शुल्क जो संघ सूची में वर्णित हैं, जिसमें संघ सूची की प्रविष्टि इक्यानवे में वर्णित वित्तीय सौदों पर स्टाम्प शुल्क उन्हें संघ द्वारा लगाया गया और उद्गृहीत किया जाता है, किंतु राज्यों के भीतर उन्हें संबंधित राज्य सरकार द्वारा संग्रहित और विनियोजित किया जाता है, इसके अंतर्गत आता है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कहता है जो कि भारत के शेयर बाजार और फ्यूचर्स बाजार में हुए लेन देन पर कर के संदर्भ में है, जिसमें पहला कथन कहता है कि संघ द्वारा लगाए जाते हैं, दूसरा कथन कहता है कि राज्यों द्वारा एकत्रित किए जाते हैं। तो इनमें से आपको सही उत्तर की पहचान करनी है। तो इसमें आपका जो उत्तर होगा वह आपका ऑप्शन ही होगा, क्योंकि इसमें संघ द्वारा ये लगाए जाते हैं लेकिन इस राज्यों द्वारा एकत्रित नहीं किए जाते, तो आपका ऑप्शन डी होगा, मतलब कि ऑप्शन ए होगा जिसमें आपका पहला वाला कथन सत्य होता है। इसकी व्याख्या के संदर्भ में देखा जाए तो इसमें संविधान के अनुच्छेद मतलब कि सातवीं अनुसूची में केंद्र राज्यों के मध्य शक्तियों के बारे में बंटवारे के बारे में दिया गया। तीन सूचियां होती हैं जिसमें संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, जिसमें शेयर बाजार और फ्यूचर्स बाजार में हुए लेन देन को संघ सूची के अंतर्गत आते हैं और इसे संविधान के अनुच्छेद 270 के तहत संघ द्वारा लगाया या उद्गृहीत भी किया जाता है और संघ द्वारा ही एकत्रित किया जाता है। और भारत में प्रतिभूति हस्तांतरण कर जो वर्ष 2004 में लगाया गया था इसके अंतर्गत आता है। तो इस तरीके से आपका ये ऑप्शन ए सही होगा, क्योंकि ये राज्यों द्वारा एकत्रित नहीं किया जाता है, ये संघ के द्वारा लगाया भी जाता है और उसी के द्वारा एकत्रित भी किया जाता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन कि भारत में कर निर्दिष्टीकरण के संवैधानिक प्रावधानों के तहत निम्न में से कौन सा कर है जो पूरी तरीके से राज्यों द्वारा लगाया और वसूला जाता है? तो ये भू राजस्व कर होता है जो राज्यों द्वारा लगाया भी जाता है और वसूला भी जाता है, तो ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट आता है कि केंद्र सरकार द्वारा केंद्र राज्यों के लिए दिए जाने वाले विवेकाधीन अनुदान का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद आता है दो सौ बयासी जिसमें ये प्रावधान दिए गए हैं, तो ऑप्शन सी आएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन जिसमें सैंतालीस नंबर का है, जिसमें पूछा गया है कि क्या संविधान के अंतर्गत भारतीय संघ के विदेशी ऋण सीधे लेने की शक्ति रखते हैं? तो इसके अंतर्गत आपको बताना है, तो इसमें आएगा ऑप्शन बी, क्योंकि ये नहीं होते हैं। तो इसके अंतर्गत देखा जाए तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरानवे के क्लॉज एक के तहत कहा गया है कि राज्यों की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार राज्य की संचित निधि की प्रतिभूति पर ऐसी सीमाओं के भीतर यदि कोई हो जिन्हें ऐसे राज्य का विधानमंडल समय समय पर विधि द्वारा नियत करे, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर उधार लेने तक ऐसी सीमाओं के भीतर प्रत्याभूति देने तक की है। और अतः स्पष्ट है कि संविधान के अंतर्गत भारतीय संघ के राज्य विदेशी ऋण सीधे नहीं प्राप्त कर सकते हैं और राज्यों द्वारा विदेशी ऋण संघ या केंद्र सरकार के माध्यम से भारत सरकार की प्रतिभूति पर प्राप्त किया जाता है, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कि राज्य सरकारों को कृषि आय पर कर कौन समानुदेशित करता है? तो कृषि आय पर कर जो है वह आपका भारत का संविधान करता है, तो ऑप्शन डी होगा कि वह संविधान की सातवीं अनुसूची में राज्य सूची में प्रविष्टि छियालीस के तहत कृषि आय पर कर का उल्लेख है और यह विषय राज्यों के अधिकार क्षेत्र में होते हैं। साथ ही इसी संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौहत्तर में कृषि आय पर कर और ऐसे कराधान जिनमें राज्य हितबद्ध है हेतु प्रावधान नियत किए गए हैं। नेक्स्ट आता है कि केंद्र राज्य के बीच वित्तीय विवादों के निपटारों के लिए मुख्य एजेंसी कौन सी है? तो ये मुख्य एजेंसी आपकी सर्वोच्च न्यायालय है कि अगर केंद्र राज्यों के मध्य वित्तीय विवादों से लेकर कोई भी विवाद होता है तो उसका जो मुख्य एजेंसी के तौर पर सर्वोच्च न्यायालय कार्य करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, जिसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित करों में से किसके अंतर्गत व्यक्ति द्वारा देय पूर्ण धनराशि संविधान द्वारा सीमित कर दी गई है? तो ये आपका आता है ऑप्शन डी, जिसमें व्यापार एवं व्यवसाय एवं वित्तीय कर के अंतर्गत आती है कि संविधान के अनुच्छेद दो सौ छिहत्तर के क्लॉज ए दो के तहत राज्यों को या उस राज्य में किसी एक नगरपालिका, जिला बोर्ड, स्थानीय बोर्ड या अन्य स्थानीय प्राधिकारी को किसी एक व्यक्ति के बारे में वृत्तियों, व्यापारों, आजीविकाओं और नियोजनों पर कर के रूप में संदेह कुल रकम पच्चीस सौ रुपये प्रतिवर्ष की समिति सीमित कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारतीय संविधान में निम्न में से किन अनुच्छेदों पर अंतर्राज्यीय व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता दी गई है? तो आपका अनुच्छेद तीन सौ एक आता है, जिसके अंतर्गत ये प्रावधान दिया गया है, जिसमें तीन सौ एक में भारतीय संविधान के भाग ग्यारह तेरह में अन्य उपबंधों के अधीन रहते हुए भारत के राज्य से क्षेत्र में सर्वत्र व्यापार और वाणिज्य करने का समागम और अबाध होगा, इसके अंतर्गत आता है। अब आता है क्वेश्चन कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ किससे संबंधित है? तीन सौ जो है वह मुकदमे तथा कार्यवाही से संबंधित है, तो ऑप्शन ए होगा। इसके अंतर्गत व्याख्या देख लेते हैं कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ के तहत वाद और कार्यवाहियों का उल्लेख किया गया और अनुच्छेद के खंड एक के अनुसार भारत सरकार भारत संघ के नाम से वाद या मुकदमा ला सकेगी और उस पर वाद लाया जा सकेगा और किसी राज्य की सरकार उस राज्य के नाम से वाद ला सकेगी और उस पर वाद ला जा, जा सकेगा। अनुच्छेद तीन सौ दो में व्यापार वाणिज्य के समागम पर निर्बंधन अधिरोपित करने की शक्ति संसद के पास होती है और अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत भारत की न्यायवादी का उल्लेख किया गया है, इसके अंतर्गत आता है। यहाँ देखा जाए तो आज के हमारे जो प्रश्नों की श्रृंखला है वह फिनिश होती है। आपका केंद्र राज्य संबंध से रिलेटेड जो टॉपिक है वह फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में आपका आपात प्रबंध से रिलेटेड टॉपिक को कवर किया जाएगा। तब तक आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram channel UPSC PSC with Deeksha को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको इसकी पीडीएफ आपको अवेलेबल होगी। धन्यवाद।